जय हिंद दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सबको दशहरा की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। mira bhayandar के लिए एक पॉजिटिव खबर है। वो खबर ये है कि mira bhayandar का कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स का ग्राफ धीरे धीरे कम हो रहा है, यानी पेशेंट्स के रिपोर्ट होने की संख्या में कमी आई है पिछले दस दिनों से मैं कह सकता हूं। अगर मैं सितंबर महीने की बात करूं तो एक सितंबर से तीस सितंबर तक mira bhayandar में पाँच हज़ार आठ सौ बाईस कोरोना पॉजिटिव पेशेंट रिपोर्ट हुए थे, जो कि जो कि एक बड़ा आंकड़ा था। अभी मैं अक्टूबर पे आता हूँ। पहले अक्टूबर से लेकर दस अक्टूबर तक mira bhayandar में अठारह सौ अड़तालीस पेशेंट्स रिपोर्ट हुए हैं कोरोना के, यानी दस अक्टूबर तक पेशेंट्स लगातार बढ़ रहे थे। लेकिन दस अक्टूबर के बाद की बात करें हम तो ग्यारह अक्टूबर से लेकर बीस अक्टूबर तक mira bhayandar में बारह सौ बत्तीस कोरोना पॉजिटिव पेशेंट रिपोर्ट हुए हैं। मैं फिर से आंकड़ा बता देता हूं, एक अक्टूबर से दस अक्टूबर तक अठारह सौ अड़तालीस और ग्यारह अक्टूबर से बीस अक्टूबर तक बारह सौ बत्तीस। तो कहीं ना कहीं पेशेंट्स का पेशेंट्स के रिपोर्ट होने का ग्राफ कम हुआ ग्यारह अक्टूबर से लेकर बीस अक्टूबर के बीच में, जो कि लगातार बहुत तेजी से बढ़ रहा था ग्यारह अक्टूबर से पहले। अगर मैं इक्कीस अक्टूबर से चौबीस अक्टूबर की बात करूं, यानी कल तक, तो चार सौ बयालीस कोरोना पॉजिटिव पेशेंट रिपोर्ट हुए हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो आंकड़ा है कोरोना पॉजिटिव पेशेंट का रिपोर्ट होने का, ये धीरे धीरे गिर रहा है। अगर मैं कोरोना एक्टिव पेशेंट्स की बात करूं तो कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का भी ग्राफ गिर रहा है। जो कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा उन्नीस सौ से ज़्यादा था, अभी वो घटकर बारह सौ के आसपास हो गया है। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही पॉजिटिव बात है कि कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का भी आंकड़ा गिर रहा है और कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स के रिपोर्ट होने का आंकड़ा भी नीचे आ रहा है। मैं आपको ये भी जानकारी दे देता हूं कि ग्यारह अक्टूबर से लेकर चौबीस अक्टूबर के बीच कोरोना पेशेंट्स जो रिपोर्ट हुए हैं उसकी संख्या बहुत बार डेढ़ सौ से कम है और कई बार तो ये आंकड़ा सौ के आसपास है, कई बार ये टू डिजिट्स में है, जो कि पहले ये आंकड़ा जो रहता था वो डेढ़ सौ से ज़्यादा ही रहता था अगर मैं ग्यारह अक्टूबर से पहले की बात करूँ तो। तो कहीं ना कहीं दस अक्टूबर के बाद से कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स का रिपोर्ट होना थोड़ा कम हुआ है। उम्मीद करते हैं कि इसी तरह पेशेंट्स का रिपोर्ट होना कम होते रहे, कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा जो अभी बारह सौ है वो ज़ीरो हो जाए जल्द से जल्द। और मैं एक और बात बता देता हूं आपको कि mira bhayandar का रिकवरी रेट भी बहुत अच्छा है, रिकवरी अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा है लगभग। तो कहीं ना कहीं ये एक पॉजिटिव बात है mira bhayandar के लिए। Mira Bhayandar is on the verge of recovery. मैं आप सबको फिर से दशहरा की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआ में याद रखें। Thank you so much.